अब अगर आप लोगों को मेरी हेर साइल पसंद है और अगर आप लोग मुझसे पूछते हो कि क्या मैं अपने बालों में क्रियेटीन करवाऊंगा तो दोनी सर जोन अब्राम सर इनके बारे में स्तोस्ते से एक पॉफेक्ट पिचर बनती है इनके स्ट्रेट हेर और इनको देखके लगता है काश मेरे भी तलंबे बाल होते और मैं भी इन पर क्रियेटीन करवा के इनके जैसा पॉफेक्ट लोग अचीव कर पाता पर ब्रो के लिए रखाता और वो भी प्रोफेशनल्स के एक्सपेटीज के अंडर बात करता हूं तो अगर आप इसमें इंट्रस्ट्रेट हो तो मेक्शोर आप चैनल को सब्सक्राइब कर लो ता कि आप और मैं मिलके कम्यूटी बिल्ट कर सकें टाइटल पढ़के आप समझ गई के प्रोसेस की अब बात करते हैं क्रिएटीन कर आने के कुछ फाएदे और कुछ नुकसान की तो चलों पहले हम बात कर लेते हैं कर एक अब जो слов के Tul Bartika अ एक perfect look देता है, आपको बाकियों से stand out करवाता है, क्योंकि आदे इंडियन में के सर पर तो बाल ही नहीं है, just because of our gene history, और बाकी आदे जिनके सर पर बाल हैं, वो आपको देख के सोच दे होंगे. अच्छे दिखने के लावा, I don't think so, कि क्रियेटीन करवाने के और कोई भी बेनेफिट्स हैं, पर अब आप लोग मुझे ये मत बोलना, ओ मोहित, पर क्रियेटीन कराने से अबारे एर ग्रोट 0.5555% जानव तेज होते हैं, shut up, bro, shut up. तो चलो, अब हम चलते हैं, नेगेटिव साइट्स क्रियेटीन करवाने के बालों में, और इस साइड लिस्ट थोड़ी से लंबी हो सकती है, तो हमारा नेगेटिव साइट का पहला पॉइंट है, लाइफ लेस हेर, अब आप लोग अपने बालों में, यहाँ अपने शरीर में कहीं पर भी, जब भी कोई chemical experiment करते हो, तो वो आपके natural hormones के उपर effect करता है, और most of the times यह effect एक negative effect ही होता है, तो जब आप temporary अच्छे दिखने के लिए, अपने बालों में creatine करवाते हो, जो खुद में एक chemical है, वो आपके बालों को negatively effect करता है, जिससे कि आपके जो बालों में natural oils produce हो रहे हैं, और natural creatine जो produce हो रहा है, यह उसे कम कर देता है, यह कुछ weak cases में उसको खतमी कर देता है, which leads to hair loss and even baldness. अगली negative चीज जो बालों में creatine कराने से होती है, वो है hair fall. अब हम लोगों के jeans की तरह हमारी hair density भी अलग-अलग तरीकी की होती है, hair density से मेरा मतलब है, कि आपके scalp पे एक particular area में कितने बाल exist करते हैं, कई लोगों की hair density अच्छी होती है और बाकियों की नहीं, अब मेरे opinion में बहुत कम percentage लड़कों की hair density अच्छी होती है, तो अगर आपकी hair density अच्छी नहीं है, और अगर आपके बाल पतली category में आते हैं, तो मैं भाई वाली सला दूँगा कि आप creating करवाना consider भी मत करना, अगर आपने उस conditions में भी अपने बालों में creating कराया तो, मैंने ये वीडियो बनाने से पहले, जित्ती भी research papers पड़े हैं, उनकी underline research यही थी, कि अगर आपकी hair growth अच्छी है, और उसी के साथ साथ अगर आपकी hair density अच्छी है, तब ही आप लोग creating कराने के बारे में सोचना, वरना it's not worth it, तो यह तो बात होगी, फायदे और नुकसान की creating करवाने के, अब अगर आप लोगों को मेरी hair style पसंद है, और अगर आप लोग मुझसे पूछते हो, कि क्या मैं अपने बालों में creating करवाऊंगा, तो यह सा भी doubt है, तो make sure आप comment मुझसे पूछो, मैं कोशिश करता हूँ कि मैं अपने बाहियों की जितनी ज़्यादा help हो सके, तो तो यह थी मेरी तरफ से आज की वीडियो, अगर आपको वीडियो पसंद आई हो, तो वीडियो को like कर दो, comment कर दो, share कर दो, और अपने एक नए फ्रेंड के साथ शेयर कर दो शायद अपने बालों में creating करा के अपने बालों को lifeless बनाने की सोच रहा है।